हेलो दोस्तों, welcome to inclusive study centre. इस वीडियो में आपके सामने uppcs pre 2024 का जो एग्ज़ाम है उसके बारे में डिस्कस करूंगा कि जुलाई में इसका एग्ज़ाम किस तारीख को हो सकता है, और सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है pcs 2024 के अंदर, उसमें भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रहा है, उसके बारे में हम बात करेंगे। इसके साथ साथ ro aro 2023 का जो प्री का एग्ज़ाम 11 फरवरी को हुआ था वो रद्द हो गया है, वो कब होगा आपका, और उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर आपको मेरा इनिशिएटिव अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ऑफिशियली नोटिस की। ये फाइनली आ चुका है। बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग बातें करने की कोशिश की थी, लेकिन जिनको मुझ पर पूरा भरोसा था ना, उनको बातें पता थी, और वो बहुत कम लोग ऐसे थे जो अपने फैसले पर अडिग रहे, जिन्होंने ये कहा कि हाँ ये रद्द होगा। तो अब मैंने आपको बता दिया था इसके बारे में ऑलरेडी पहले ही। अब आपको पता है कि इसका एग्ज़ाम जुलाई में संभावित है, लेकिन जुलाई के सेकंड या थर्ड वीक में ये एग्ज़ाम पॉसिबल लग रहा है इस समय जो प्रेजेंट में सिचुएशन बन रही है। अभी देखो एग्जैक्टली किसी को नहीं पता है, सब तुक्केबाजी कर रहे हैं, क्योंकि उस फर्स्ट वीक में आपका सी टेट का एग्ज़ाम है जो सेंट्रल लेवल पर टीचिंग का होता है, तो यही वजह है कि इस वजह से तुक्केबाजी हो रही है। लेकिन जैसे ही मुझे कि कोई भी इसके बारे में अपडेट मिलेगी कि जुलाई के फर्स्ट वीक में होगा, कि सेकंड वीक में होगा, थर्ड वीक में होगा, तो मैं तुरंत आपको बताऊंगा। लेकिन 99% जो मेरी ऑब्जर्वेशन कहती है, जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिल रही है अभी की तारीख में, क्योंकि अभी बहुत दिन है इसके अंदर, ये वो सेकंड से थर्ड वीक में आपका ये एग्ज़ाम हो सकता है, जो क्या कहते हैं मुझे अभी फ़िलहाल इन्फॉर्मेशन मिल रही है। अभी जैसे ही मुझे इसके बारे में कोई और अपडेट मिलेगा तो मैं तुरंत आपको इसके बारे में बताऊंगा। तो अब हम बात कर लेते हैं आपकी इसमें जो ro aro का एग्ज़ाम है। ro aro का एग्ज़ाम से पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है inclusive study center, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। प्लीज़ आप इसको ज़रूर ज्वाइन करें। किसी भी गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट अपडेट के लिए हमें बहुत अच्छा लगता है जब हम आपको कोई इन्फॉर्मेशन देते हैं, ऑथेंटिक देते हैं, तो प्लीज़ आप इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। अब बात करते हैं ro aro के बारे में। देखो ro aro का जो आ, पेपर है वो बाद में होगा, मैंने ये पहले ही आपको बता दिया था, उससे पहले नहीं होगा। तो अब जहाँ तक बात है कब होगा, इसके बारे में आपको सिर्फ एक ही बात बताऊंगा कि ये आपका एग्ज़ाम आपका अगस्त में पॉसिबल लग रहा है। अगस्त के मिड के आसपास का हमें लग रहा है कि फ़िलहाल अगस्त के मिड में ये होगा, और मेंस इसका ज़्यादा लेट नहीं जाएगा, ये भी आप ध्यान रख लेना। बहुत लोगों को लगता है ना कि एग्ज़ाम बहुत लेट हो गया है, तो इसलिए ज़्यादा रिलैक्स होने की ज़रूरत नहीं है। एक दो दिन आप रिलैक्स हो सकते हो। अगर ज़्यादा रिलैक्स होने की कोशिश करोगे तो uppcs आपको रिलैक्स कर देगा, क्योंकि इस बार इलेक्शन ईयर है, ध्यान रख लेना, बम्पर भर्ती आई हुई है।
चाहे यूपी पीसीएस की बात करें, अब मैं वैकेंसी की बात कर लेता हूँ। यूपी पीसीएस के अंदर फिलहाल की तारीख में 700 प्लस वैकेंसी है। यकीन मानना 700 प्लस वैकेंसी है फिलहाल की तारीख में। और जहाँ तक बात है एग्जीक्यूटिव पोस्ट, देखो कुछ स्पेशल पोस्ट भी होती है, लेकिन कुछ एग्जीक्यूटिव पोस्ट होते हैं जो सिंपल ग्रेजुएशन के लिए होते हैं, जिसमें सभी पर्सन एलिजिबल होते हैं। जो उनके लिए ये हम बात करते हैं साढ़े छः सौ के आसपास कर ऐसी पोस्ट है, साढ़े छः सौ प्लस। मैंने पहले सात सौ पहले ही बताता था, साढ़े पाँच सौ प्लस बताता था, लेकिन मुझे इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट मिल चुकी है। आज की तारीख में जो सिंपल ग्रेजुएशन एंड एग्जीक्यूटिव के लिए जो पोस्ट है वो है साढ़े छः सौ के आसपास कर। अभी दो सौ तीन सौ पोस्ट ऐसी हैं जिनका अध्याचन वापस चला गया है और उस पर भी पूरी तरीके से आपको काम हो रहा है। जब तक अभी तो प्री के एग्जाम में ही काफ़ी दिन है और जैसे ही उसका अध्याचनों पर काम हो जाएगा सरकार की तरफ से, वो फिर से आ जाएगा वो सरकार के पास, आयोग के पास। उसमें कुछ आरक्षण संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी। जैसे ही कोई मुझे उसके रिगार्डिंग अपडेट मिलेगी तो मैं तुरंत आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद गाइज, नमस्कार।